इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है, like as a damn tablet को खाने के साथ लेना चाहिए, अधिक्तम लाव प्राप्ट करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें, आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार की यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है, अगर आप अच्छा महसूस कर रही है, यह आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है, तो भी इस दवा का सेवन करते रहें, अगर आप अपने डॉक्टर से परामर्ष किये बिना इसे लेना बंद करेंगे, तो आपका बलड शुगर लेवल बढ़ सकता है और आपको किड अपने को नुकसान, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का जोखिम हो सकता है, याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल हो आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है, लाइक एजडम टैबलेट का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लुकोस तर में गिरावट, यानी की हाइपोग्लाइसेमिया है, सुनिश्चित करे कि आप लो ब्लड ग ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए। को बताएं, ये उप्यूक नहीं हो सकता है, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। आपके ब्लड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके ब्लड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए ब्लड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफि को क्लिक करें धन्यवाद।